भारत सरकार के गृह मंत्रालय ने एक बहुत बड़ा निर्णय लिया है कि बीएसएफ के चीफ और deputy chief दोनों को उनके पद से हटा दिया है। क्या है पूरी जानकारी, मैं आपको बताना चाहूंगा कि लगातार आतंकी घटनाएं जो है वो जम्मू कश्मीर में बढ़ती जा रही हैं और ऐसे में घुसपैठ ना रोके जाने के चलते इनको पद से हटा दिया गया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक गृह मंत्रालय ने बीएसएफ के दो वरिष्ठ अधिकारियों के खिलाफ एक बड़ी कार्रवाई करते हुए उन्हें उनके पदों से हटा दिया है। डीजी बीएसएफ नितिन अग्रवाल और स्पेशल डीजी वाईबी खुरैनिया को उनके पदों से हटाकर उनके मूल कैडर में वापस भेज दिया गया है। ये एक बड़ा एक्शन है भारत सरकार का, क्योंकि बताया ये जा रहा है कि डीजी नितिन अग्रवाल को उनके पद से हटाकर उन्हें केरल कैडर में वापस भेज दिया गया। अग्रवाल ने बीएसएफ के डीजी के रूप में अपने कार्यकाल के दौरान कई महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण निर्णय जो है वो लिए और सीमा सुरक्षा बल की कार्य क्षमता को मजबूत किया। हालांकि गृह मंत्रालय के आदेश के तहत उन्हें अब उनके मूल कैडर में वापस भेज दिया गया है। स्पेशल डीजी वाईबी खुरैनिया को भी गृह मंत्रालय के आदेश के तहत उन्हें उनके मूल कैडर उड़ीसा वापस भेज दिया गया है। खुरैनिया ने बीएसएफ में विभिन्न उच्च पदों पर रहते हुए अपनी सेवाएं दी है और सीमा सुरक्षा के विभिन्न पहलुओं पर अपना योगदान दिया है, लेकिन अब उन्हें भी मूल कैडर में वापस भेज दिया गया है। जम्मू कश्मीर में पिछले एक साल से हो रही लगातार आतंकियों की घुसपैठ डीजी बीएसएफ और स्पेशल डीजी बीएसएफ को हटाने की मुख्य वजह है। जम्मू कश्मीर में आतंकियों की घुसपैठ को लेकर भारत सरकार का यह सबसे बड़ा प्रशासनिक एक्शन है, जिसमें वरिष्ठतम अधिकारियों पर गाज गिरी है। पिछले एक महीने में इन दोनों अधिकारियों ने जम्मू कश्मीर अंतर्राष्ट्रीय सीमा और लाइन ऑफ कंट्रोल का दौरा किया था और अहम बैठकों में हिस्सा लिया था। इसके अलावा पंजाब सेक्टर में लगातार हो रही आतंकियों की घुसपैठ को प्रभावशाली ढंग से ना काबू पाना भी इस सबसे बड़े एक्शन की बड़ी वजह हो सकती है। बीएसएफ के उच्च स्तरीय उच्च स्तरीय अधिकारियों के संस्थाकरण के बाद अब ये देखना होगा कि नए नियुक्त अधिकारी कैसे कार्यभार संभालेंगे और बल की कार्य क्षमता को कैसे बढ़ाते हैं। इस बदलाव के बाद बीएसएफ के संचालन और रणनीतियों में भी बदलाव की संभावना जताई जा रही है। पिछले कई सालों में ऐसा पहली बार हुआ है कि जब दो वरिष्ठतम अधिकारियों को इस तरीके से हटाया गया जो किसी अर्धसैनिक बल को लीड कर रहे थे। यह घटना सुरक्षा बलों के अंदर एक संचालन और प्रशासनिक निर्णयों पर एक महत्वपूर्ण प्रभाव डाल सकती है। जम्मू कश्मीर में लगातार आतंकी घटनाएं बढ़ रही हैं, जिसको लेकर भारत सरकार ने ये एक बड़ा निर्णय लिया है, जिस जिसमें ये साफ तौर पर सीधा एक संदेश है कि आतंकी घुसपैठ जो है वो रोकने में नाकामयाब हुए इन दोनों अधिकारियों को इनके पद से हटाया गया। हालांकि ये जो हमने आपको ये स्टोरी बताई है, मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ये सारी जानकारी आपके साथ साझा की है। अब देखना ये है कि जो गृह मंत्रालय की तरफ से आप नए जो अधिकारी पदभार संभालेंगे वो किस तरीके की रणनीति बनाते हैं। हालांकि 2000 जो है वो बीएसएफ के जवान को जम्मू कश्मीर में तैनात करने की बात भी कही गई थी और लगातार आतंकी घटनाएं कहीं ना कहीं एक काफ़ी प्रभाव डाल रही हैं। तो ऐसे में इस एक्शन को भारत सरकार के गृह मंत्रालय ने लिया है। आप जुड़े रहिए the publish mirror के साथ। नमस्कार।